मैंने बहुत बरस तक टीवी पर बहुत से लोगों की इंटर्व्यूज करी, साक्षाद कार किये और मुझे जब किसी के पास जाना होता था तो मेरे कुछ मित्र कहते थे उनमें ये ये दोश भी है, उसको भी आप हाईलाइट कीजिएगा लेकिन मेरा अपना ये मानना था, जब हम किसी को कैमरे पर लोगों के सामने प्रसूत करते हैं टीवी में, एक साक्षाद कार में, उसके अफ़ गुणों को हम ना बताएं उसके गुणों को जागर करें क्योंकि उसको एक रोल मॉडल बनाकर हम प्रसूत करें और किसी शायर ने क्या खुबसूरा ढंक से कहा था जो बात मेरे जहन में घर कर गई कि बात अच्छी हो तो उसकी हर जगा चर्चा करो हो बुरी तो दिल में रखो और फिर अच्छा करो रोश्नी करने का मतलब ये नहीं होता कि तुम जिसको परदा चाहिए उसको भी बेपरदा करो